हेलो दोस्तों, मैं आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने एग्जाम चैनल पर। मैं आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। मैं आपके लिए आई हूँ SSC GD के practice set की सीरीज, जिसमें आज आपका practice set 25 है। हम आपके लिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन लाते हैं जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप एग्जाम में जाने से पहले इन्हें अवश्य लगाकर जाइएगा। इसी के साथ पहला क्वेश्चन देखते हैं। हुमायूं नामा की रचना किसने की? ऑप्शन ए हुमायूं ने, या ऑप्शन बी अब्दुल फजल ने, या ऑप्शन सी अकबर ने, या ऑप्शन डी गुलबदन बेगम ने। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, ये गुलबदन बेगम ने हुमायूं नामा की रचना की थी। नेक्स्ट इसकी व्याख्या देखते हैं। हुमायूं नामा की रचना हुमायूं की बहन गुलबदन बेगम ने की थी। यह पुस्तक दो भागों में विभाजित थी। पहले भाग पहले भाग में बाबर का इतिहास और दूसरे भाग में हुमायूं की जीवनी एवं शासनकाल का उल्लेख है। इस उल्लेख में हुमायूं को बहुत सी विनम्र और नेक स्वभाव वाला बताया गया है। लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? ऑप्शन ए बहलोल लोधी, या ऑप्शन बी इब्राहिम लोधी, या ऑप्शन सी दौलत खान लोधी, या ऑप्शन डी सिकंदर लोधी। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, ये इब्राहिम लोधी था जो लोधी वंश का अंतिम शासक था। इसकी व्याख्या देखते हैं। लोधी वंश का अंतिम शासक इब्राहिम लोधी था, जिसको बाबर ने पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में पानीपत के पहले युद्ध में परास्त किया था एवं मुगल साम्राज्य की नींव रखी थी। इब्राहिम लोधी युद्ध स्थल पर मारा जाने वाला पहला व अंतिम सुल्तान था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बौद्धों के विश्वास के अनुसार गौतम बुद्ध का अगला अवतार किसे माना जाता है? ऑप्शन ए अत्तेय को, या ऑप्शन बी मैत्रेय को, या ऑप्शन सी नागार्जुन को, या ऑप्शन डी कलिक को। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, ये मैत्रेय को माना जाता है। इसकी व्याख्या देखते हैं। भविष्य में अवतार लेने वाले मैत्रेय को स्वाभाविक बौद्ध के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वेदों की ओर लौटो किसका कथन है? ऑप्शन ए रामकृष्ण परमहंस का, या ऑप्शन बी विवेकानंद का, या ऑप्शन सी ज्योतिबा फूले का, या ऑप्शन डी दयानंद सरस्वती का। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, दयानंद सरस्वती ने कहा था वेदों की ओर लौटो। व्याख्या देखते हैं। वेदों की ओर लौटो का नारा स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने दिया था। इसके बचपन का नाम मूल शंकर था। इन्होंने वर्ष अठारह सौ पचहत्तर में चिरगांव मुंबई में आर्य समाज की स्थापना की, जिन्होंने वेदों को सर्वश्रेष्ठता स्वीकार करते हुए यह माना कि वेदों को छोड़कर कोई अन्य धर्म ग्रंथ प्रमाणिक नहीं है। इन्होंने ही सबसे पहले अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में स्वराज्य का नारा दिया, जिसे बाद में तिलक जी ने आगे बढ़ाया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत सरकार द्वारा प्रदान की जाने वाली सब्सिडी प्रदान की जाती है। ऑप्शन ए उपभोक्ता इकाई, या ऑप्शन बी उत्पादन इकाई, या ऑप्शन सी बैंकिंग इकाई, या ऑप्शन डी सरकारी कर्मचारी। इसका आपको राइट आंसर बता दें, यह उपभोक्ता इकाई है। नेक्स्ट इसकी व्याख्या देखते हैं। सरकार द्वारा प्रदान की जाने वाली सब्सिडी व्यक्ति को या फिर समूह को दी जाती है। इसे नगद के रूप में दिया जाता है, जिससे उपभोक्ता द्वारा वस्तुओं गैस जैसे गैस सिलेंडर, उर्वरक, खाद्य अनाज आदि के मूल्य वहन किए जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नीली क्रांति संबंधित है या ऑप्शन ए मछली पालन से, या ऑप्शन बी दुग्ध पालन से, या ऑप्शन सी तिलहन उत्पादन से, या या ऑप्शन डी खाद्य उत्पादन से। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, मछली पालन से संबंधित है नीली क्रांति। इसकी व्याख्या देखते हैं। भारत में विभिन्न क्रांतियां हैं, इन्हें नोट कर लेना साथ साथ। नीली क्रांति मछली पालन से, श्वेत क्रांति दुग्ध पालन से, स्वर्ण रेशा क्रांति जूट उत्पादन से, स्वर्ण क्रांति फल उत्पादन, शहद उत्पादन इत्यादि से, सिल्वर रेशा क्रांति कॉटन उत्पादन से, नीली एवं श्वेत क्रांति संबंधित है मछली और खाद्य, दुग्ध, मछली और कृषि। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कौन से कौन से तीन वर्ष योजना अवकाश के नाम से जाने जाते हैं? ऑप्शन ए उन्नीस सौ पैंसठ से उन्नीस सौ अड़सठ तक, या ऑप्शन बी उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ उनहत्तर, या ऑप्शन सी उन्नीस सौ अड़सठ से उन्नीस सौ इकहत्तर, या ऑप्शन डी उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ बहत्तर तक। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ उनहत्तर तक। इसकी व्याख्या देखते हैं। योजना अवकाश वह समय या वर्ष है जब पंचवर्षीय योजना किसी कारणवश बाधित हो जाए। योजना अवकाश उन्नीस सौ पैंसठ से भारत पाकिस्तान के युद्ध के समय लागू किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। योजना अवकाश घोषित किया गया था। ऑप्शन ए प्रथम पंचवर्षीय योजना के बाद, या ऑप्शन बी द्वितीय पंचवर्षीय योजना के बाद, या ऑप्शन सी तृतीय पंचवर्षीय योजना के बाद, या ऑप्शन डी चतुर्थ पंचवर्षीय योजना के बाद। इसका हम आपको राइट आंसर बता दीजिए, तृतीय पंचवर्षीय योजना के बाद शुरू किया गया था। इसकी व्याख्या देखते हैं। योजना अवकाश उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ उनहत्तर में तृतीय पंचवर्षीय योजना के बाद वह भारत व पाकिस्तान युद्ध की वजह से प्रस्तावित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पूंजी व्यापार को कौन विनियमित करता है? ऑप्शन ए एन एस ई, या ऑप्शन बी भारतीय रिजर्व बैंक, या ऑप्शन सी सेबी, या ऑप्शन डी I R D A. इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, ये सेबी करता है इसको, पूंजी बाजार को विनियमित। इसकी व्याख्या देखते हैं। पूंजी बाजार भारतीय प्रतिभूति विनिमय बोर्ड द्वारा विनियमित किया जाता है। इसकी स्थापना 12 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को सेबी अधिनियम द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शेयर बाजार के संदर्भ में आईपीओ का पूर्ण रूप क्या है? ऑप्शन ए तत्काल भुगतान आदेश, या ऑप्शन बी आंतरिक नीति अनुग्रह, या ऑप्शन सी आरंभिक सार्वजनिक प्रस्ताव, या ऑप्शन डी अंतर्राष्ट्रीय भुगतान अनुग्रह। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, ये प्रारंभिक सार्वजनिक प्रस्ताव है। इसकी व्याख्या देखते हैं। आईपीओ का प्रारंभिक सार्वजनिक प्रस्ताव है। आईपीओ के द्वारा ही किसी कंपनी के शेयर पहली बार जनता में प्रस्तावित किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एफएओ का पूरा नाम क्या है? ऑप्शन ए फैक्ट्री मूल्यांकन संगठन, या ऑप्शन बी फाइबर एवं कृषि संगठन, या ऑप्शन सी खाद्य एवं कृषि संगठन, या ऑप्शन डी मुख्य या ऑप्शन डी मुक्त मध्यस्थता संगठन। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, ये खाद्य एवं कृषि संगठन है। इसकी व्याख्या देखते हैं। एफ ए का संयुक्त राष्ट्र की एक संस्था है जिसका कार्य अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भूखमरी को समाप्त करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। P M G S Y का पूरा नाम है। ऑप्शन ए गृह मंत्री गृह सड़क योजना, या ऑप्शन बी प्रधानमंत्री गांव सड़क योजना, या ऑप्शन सी प्रधानमंत्री गारंटी सड़क योजना, या ऑप्शन डी प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख, इसकी व्याख्या देखते हैं। भारत सरकार द्वारा प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना को लागू करने का मुख्य उद्देश्य उन जगहों पर पहुंच कनेक्टिविटी प्रदान करना है जो अभी तक मुख्य धारा से कटे हुए हैं। इससे गरीबी कम करने की मदद मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जीव द्रव्य अंग यूकैरियोटिक कोशिका में से प्रोकैरियोटिक कोशिका के समान माना जाता है? ऑप्शन ए माइटोकॉन्ड्रिया, या ऑप्शन बी लाइसोसोम, या ऑप्शन सी गोल्जी बॉडीज, या ऑप्शन डी ग्लाइऑक्सीसोम। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, ये माइटोकॉन्ड्रिया है। इसकी व्याख्या देखते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया एक जीव द्रव्य अंग है जो प्रोकैरियोटिक कोशिका के समान यूकैरियोटिक कोशिका में पाई जाती है। लिन मार्गलिनिस के अनुक्रम माइटोकॉन्ड्रिया और हरित लवक यूकैरियोटिक कोशिका में प्रोकैरियोटिक कोशिका के अंत सहजीवित से विकसित हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जीवित शरीर में कोशिका तथा ऊतक के मरने को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए न्यूट्रोफिल, या ऑप्शन बी नेफ्रोसिस, या ऑप्शन सी नेक्रोसिस, या ऑप्शन डी नियोप्लासिया। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, इसे नेक्रोसिस कहते हैं। इसकी व्याख्या देखते हैं। कोशिकाओं के समूहों को ऊतक कहते हैं जो अंगों का निर्माण करती हैं। ऊतकों का जीवित शरीर में मरना नेक्रोसिस कहलाता है। यह एक अभियोजित कोशिका या ऊतक की मृत्यु है। नेक्रोसिस के बाद कोशिका एवं ऊतक कुछ हानिकारक रसायन निकालती हैं जो पड़ोस की कोशिकाओं को नुकसान पहुंचाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन से कोशिका का ऊर्जा घर कौन कहलाता है? ऑप्शन ए गोल्जी बॉडीज, या ऑप्शन सी माइटोकॉन्ड्रिया, या ऑप्शन सी राइबोसोम, या ऑप्शन डी लाइसोसोम। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, ये माइटोकॉन्ड्रिया कहलाता है। इसकी व्याख्या देखते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिकाओं का ऊर्जा घर पावर हाउस कहते हैं। टीपी के रूप में ऊर्जा का निर्माण करते हैं। इसमें ऊर्जा स्वयं ही डीएनए पाया जाता है। इसकी खोज ऑल्टमन ने की तथा नामकरण बेंडा ने किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पौधों में जाइलम किसके लिए उत्तरदायी है? ऑप्शन ए जल के परिवहन के लिए, या ऑप्शन ए भोजन के परिवहन के लिए, या ऑप्शन सी अमीनो के परिवहन के लिए, या ऑप्शन डी ऑक्सीजन के परिवहन के लिए।
इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, ये जल के परिवहन के लिए है। नेक्स्ट इसकी व्याख्या देखते हैं। जाइलम एक परिवहन ऊतक है जो जल का परिवहन पौधों के विभिन्न भागों में करता है। यह संवहन बंडल में उपस्थित रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। केंद्रक में कौन सा तरल ऊतक पाया जाता है? ऑप्शन ए कोशिका द्रव्य, या ऑप्शन सी प्रोटोप्लाज्मा, या ऑप्शन सी केंद्रक द्रव्य, या ऑप्शन डी न्यूक्रोसोम। इसका हम आपको राइट आंसर बता दीजिए, केंद्रक द्रव्य पाया जाता है। इसकी व्याख्या देखते हैं। न्यूक्लियोप्लाज्मा कोशिका के केंद्रक में पाया जाने वाला पदार्थ है। न्यूक्लियोप्लाज्मा में गुणसूत्र, प्रोटीन, कण और आयन पाए जाते हैं जो केंद्रक में विभिन्न क्रियाएं करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अंतर्द्रव्यीय जालिका किसकी उपस्थिति के कारण खुरदुरी होती है? ऑप्शन ए गोल्जी बॉडी के कारण, या ऑप्शन बी लवक, या ऑप्शन सी लाइसोसोम, या ऑप्शन डी राइबोसोम। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, यह राइबोसोम है। इसकी व्याख्या देखते हैं। अंतर्द्रव्यीय जालिका एक महत्वपूर्ण कोशिकांग है जो प्रोटीन संश्लेषण, लिपिड के संग्रह आदि में सहायक होता है। अतः द्रव्यीय जालिका का खुदरापन इन पर उपस्थित राइबोसोम के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सभी सूक्ष्म जीवों में से सबसे अनुकूल्य और बहुमुखी है। ऑप्शन ए विषाणु, या ऑप्शन बी जीवाणु, या ऑप्शन सी शैवाल, या ऑप्शन डी कवक। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, यह विषाणु होता है जो बहुमुखी होता है। इसकी व्याख्या देखते हैं। विषाणु सूक्ष्म जीव है जो जीवित तथा निर्जीव दोनों तरह के तंत्र में जीवित रह सकता है, इसीलिए यह सबसे अधिक बहुमुखी जीव जीने के लिए अनुकूल्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सबसे बड़ा अकशेरुकी प्राणी कौन है? ऑप्शन ए स्पंज, या ऑप्शन बी मोलस्का, या ऑप्शन सी ऑर्थोपोडा, या ऑप्शन डी इकाइनोडर्मेटा। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, ये मोलस्का है, सबसे बड़ा अकशेरुकी प्राणी है। नेक्स्ट इसकी व्याख्या देखते हैं। सबसे बड़ा अकशेरुकी प्राणी मोलस्का संघ में पाए जाते हैं। ऑर्किटेथिस रॉक्स को मोलस्का संघ में पाया जाता है, जिस, जिसकी लंबाई उनसठ फीट होती है। संख्या के हिसाब से मोलस्का द्वितीय सबसे बड़ा संघ है। धन्यवाद। हमारी वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।